दोस्तों बात करें अगर mobile phone अगर आप चलाते हो तो आपने ios का तो नाम सुना ही होगा, साथ ही साथ Android तो कितना पॉपुलर है। ऑब्वियसली आप में से काफी सारे लोग Android का एक smartphone यूज करते होंगे, लेकिन क्या कभी आप लोगों ने Linux का नाम सुना है? वेल आखिर Linux है क्या, क्या और Android से किस तरीके से अलग ऑपरेटिंग सिस्टम है, और क्या सच में जो Linux है वो Android को रिप्लेस कर सकता है? वेल आज इस वीडियो में बात करते हैं और पता लगाते हैं पीछे की कहानी। पसंद आए तो लाइक करना वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कर लो ऐसे कमाल के वीडियोस देखने के लिए। सबसे पहले एक बात करने वाला हूँ, Android का देखा जाए तो टेक्निकली एक Linux ही है। बिल्कुल बेसिकली जो Android की शुरुआत हुई थी वो Linux kernel के रूप में हुई थी और Linux kernel के ऊपर ही उस चीज़ को बेस किया गया था, यानी कि इंटरनली आज भी वो Linux है और ऊपर Android उसके ऊपर बिल्ड किया गया। और इसी कारण से जो Android है वो एक ओपन सोर्स के अंदर आता है और दुनिया की कोई भी कंपनी Android को अपने phone के अंदर डाल सकती है, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। गूगल सिर्फ चार्ज करती है गूगल प्ले सर्विसेज का। अगर उसको गूगल प्ले सर्विसेज अगर अपने phone के अंदर चाहिए तो उसे गूगल को फीस देनी पड़ेगी। Else Android open source project के तहत कोई भी कंपनी अपने phone के लिए Android को अडॉप्ट कर सकती है, डाल सकती है, उसे चला सकती है, उसके अंदर मॉडिफिकेशन करके भी अपने प्रोडक्ट्स के अंदर डाल के उसे बेच सकती है। टेक्निकली ये सारी चीजें यहाँ पे पॉसिबल होती है। लेकिन एक बात है कि अगर Android अगर Linux है तो ये Linux से किस तरीके से अलग है? देखो अभी क्या है, Android के पास हथियार है गूगल का, गूगल के पीछे की पूरी बैकिंग लगी हुई है, चारों तरफ के सारे सॉफ्टवेयर डेवलपर्स उसे यूज करते हैं, जितने भी ऐप डेवलपर्स उसके लिए ऐप्स बनाते हैं, एपीके का आपको सपोर्ट देखने को मिलता है। और इसी चक्कर के अंदर Linux होते हुए भी उसने काफी बड़ी लीड ले रखी है। लेकिन ऐसा नहीं कि सिर्फ आपको Linux के साथ सिर्फ Android ही देखने को मिलता है, काफी सारे दूसरे ऑपरेटिंग सिस्टम भी है, जैसे calyx os वाले आपने कुछ नाम सुने होंगे। इसके साथ एक ubuntu touch भी आपको देखने को मिलता है, जो कि देखा जाए तो जो डेस्कटॉप वाला उबंटू रहता है उसी को phone के अंदर डालने की कोशिश करी थी उन्होंने, और phone के अंदर भी चीज चली, अच्छे से चलती, स्मूथली चलती है। लेकिन यहाँ पे ऐप्स वगैरह की थोड़ी कमी आती है। लेकिन बात है ubuntu touch के अंदर सबसे बड़ा फीचर है कि उसके अंदर आप डेस्क वाला जो फीचर होता है ना सैमसंग में, उस तरीके से भी उसे यूज कर सकते हैं और एक मॉनिटर वगैरह से कनेक्ट करके एक डेस्कटॉप एक्सपीरियंस को भी एक्सपीरियंस कर सकते हैं। ये एक चीज रहती है। इसी के साथ ही बात की जाए तो काफी सारे दूसरे भी देखने को मिलते हैं, जैसे कि सेलफिश ओएस भी एक चीज थी जो देखा जाए तो एक फ्री वर्जन नहीं था, एक पेड वर्जन था, और देखा जाए तो योला कंपनी ने उसे बनाया था और एक्सपीरिया के एक phone के अंदर भी ये चीज आपको देखने को मिली थी। ऐसी बात करें तो फायरफॉक्स ओएस आया था, वो भी कहीं ना कहीं Linux के ऊपर बेस्ड था। ऐसी बात करें एक पोस्ट मार्केट ओएस आया था, एक मोबियन ओएस है, ल्यून ओएस है, एक प्योर ओएस देखने को मिलता है जिसे सिक्योरिटी के मामले में सबसे ज्यादा एडवांस बोला जाता है, लेकिन वो एक librem 5 नाम के phone के अंदर ही देखने को मिलता है, दूसरे लोग उसे इंस्टॉल नहीं कर सकते। कहने का मतलब ये आपको तरह तरह की वैरायटी देखने को मिल रही है Linux बेस्ड ओएस की, लेकिन फिर भी ये लोग अपनी जगह क्यों नहीं बना पाए, Android को क्यों नहीं हरा पाए? वेल कहानी काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है। देखा तो Linux के काफी ज्यादा एडवांटेजेस भी है। सबसे बड़ा एडवांटेज है it is very much secure. देखो आज के समय में चाहे apple ले लो, चाहे गूगल ले लो, कोई सी भी कंपनी ले लो, अगर आप उसमें कोई भी चीज यूज करते हो, कोई भी ऐप यूज करते हो, तो कुछ ना कुछ इंफॉर्मेशन, कुछ ना कुछ डेटा वो अपने सर्वर पे भेजते हैं। Android में भले ही आप स्टॉक Android यूज कर लो, पिक्सल यूज कर लो, लेकिन आपकी कुछ ना कुछ इंफॉर्मेशन गूगल अपने पास रखेगा, उसे वो एनालाइज करेगा और उसके बाद वो आपको टारगेटेड एड्स दिखाएगा। सेम कहानी फेसबुक के साथ है, Instagram के साथ है, कहीं ना कहीं apple भी थोड़ी बहुत ट्रैकिंग करती है। लेकिन Linux ओएस के साथ अगर ये कम्युनिटी ड्रिवन है तो यहाँ पे आपको कंप्लीट सेफ चीज देखने को मिलेगी, कंप्लीट सिक्योरिटी देखने को मिलेगी। इवन जो फेमस विसल ब्लोअर है एडवर्ड स्नोडेन, वो खुद अपने Android phone के अंदर Linux बेस्ड ओएस को इंस्टॉल करते हैं ताकि उसके अंदर जो एक्स्ट्रा लेयर होती है सिक्योरिटी की वो देखने को मिले और phone का जो डेटा है वो रियलिटी में phone के अंदर ही रहे, phone के बाहर वो सेंड ना हो। ये एक सबसे बड़ा फीचर होता है सिक्योरिटी वाला Linux के अंदर। इवन Linux की सिक्योरिटी ब्रेक करना ios और Android से कंपैरिजन में थोड़ा सा यहाँ पे डिफिकल्ट भी रहता है। तो ये कुछ चीजें जो यहाँ पे इसे थोड़ा स्पेशल बनाती हैं। इसी के साथ ही यहाँ पे ओएस अपग्रेड्स भी Linux वाले में थोड़ी फास्ट होती है। जिसकी बात करें हर साल आपको नया Android का वर्जन देखने को मिलता है, लेकिन Linux में अगर आप लोगों को पता है तो हर छह महीने में एक नया ओएस आ जाता है और वो ओएस बहुत अच्छे तरीके से कंपेटेबल होता भी है, अपडेट्स भी जल्दी आते हैं, कंपेटिबिलिटी भी रहती है और एक स्टेबल एनवायरनमेंट देखने को मिलती है। यहाँ तक कि जो Linux बेस्ड डेस्कटॉप्स होते हैं उनके साथ भी अच्छी कनेक्टिविटी, क्योंकि अगर आप iphone यूज कर रहे हो उसकी कनेक्टिविटी मैक के साथ बेटर होगी, Android यूज कर रहे हो विंडोज के साथ होगा। Linux वालों की कंपेटिबिलिटी Linux वाले ऑपरेटिंग सिस्टम के जो डेस्कटॉप होते हैं ना उनके साथ काफी बेटर होती है। इसी के साथ ही ओएस के अंदर आपको कोई भी छेड़खानी देखने को नहीं मिलती, क्लीन एक्सपीरियंस जो अनअडल्ट्रेटेड एक्सपीरियंस होता है वो, यानी कि Linux के अंदर कोई मिलावट नहीं की जा सकती और जैसा ऑपरेटिंग सिस्टम बनाए वैसा का वैसा एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा। इसके साथ ही कस्टमाइजेशन के बहुत सारे ऑप्शंस आते हैं, यहाँ पे कस्टमाइजेशन कर सकते हो छोटी छोटी चीजों को। और इसके साथ एक बेनिफिट ये कि करंट Android phone के साथ आप इसको उस phone के अंदर इंस्टॉल कर सकते हो और डुअल बूट में यूज कर सकते हो। जैसे डुअल बूट यहाँ पे आप यूज करते हो ना पीसी के अंदर, वैसे ही डुअल बूट भी यहाँ पे phone के अंदर भी यूज कर सकता है और Linux बेस्ड smartphone में ये चीज पॉसिबल भी हो सकती है और इसका जो एक्सपीरियंस रहता है ना वो काफी ज्यादा यहाँ पे स्मूथ रहता है। तो देखा तो ये कुछ एडवांटेजेस थे Linux वाले smartphones के, लेकिन इतने सब एडवांटेजेस के बाद भी Linux अपनी जगह क्यों नहीं बना पाया? वेल, क्योंकि बात की जाए तो Linux के अंदर होती है रिस्ट्रिक्शंस काफी ज्यादा, आप ये चीजें कर सकते हैं, ये चीजें नहीं कर सकते, इतनी ज्यादा फ्लेक्सिबिलिटी नहीं होती। और एक one of the key reason है यहाँ पे ऐप्स का ना होना। काफी सारे जो लोग हैं वो आजकल रिलाई करते हैं थर्ड पार्टी ऐप्स पे, किसी को फेसबुक चलाना है, किसी को Instagram चलाना है, व्हाट्सएप चलाना है, टेलीग्राम चलाना है, यूट्यूब पे वीडियो देखना है, ये सब ऐप्स का जो सपोर्ट रहता है वो नेटिवली यहाँ पे अच्छे तरीके से देखने को नहीं मिलता, काफी सारी पॉपुलर ऐप्स देखने को नहीं मिलती। तो यार यही एक दिक्कत है। At the end of the day आप लोगों के हाथ में चीज़ है, क्या आप लोगों को एक कंफर्ट वाली चीज़ चाहिए और आप चाहते हो कि कंपनी आपका डेटा ले और उसको आगे यूज़ करे, तो वो आपके ऊपर है। यूट्यूब भी आपके से इन्फॉर्मेशन लेता है, नेटफ्लिक्स जैसी अभी इन्फॉर्मेशन लेती है, डिज्नी हॉटस्टार, फेसबुक, हर एक जो कंपनी रहती है वो आप अगर उसे यूज़ करते हो तो आपका यूजेज पैटर्न की इन्फॉर्मेशन लेती है। डिपेंड करता है, अगर आप अपनी इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहते हो, बदले में कंफर्टेबल एक्सपीरियंस लेना चाहते हो, Android उनके लिए। लेकिन जिन लोगों को कंप्लीट सिक्योरिटी चाहिए और उनको इससे बिल्कुल भी फर्क नहीं पड़ता, कितनी ऐप्स वहां पे हैं या नहीं है। तो ये एक चीज़ है जहां पे लोग आज भी Linux का यहाँ पे यूज करते हैं। इसी के साथ ही बात की जाए तो उस Linux की एक अनपॉपुलरिटी एक रीजन है कि हार्डवेयर की इनकम्पैटिबिलिटी। देखा जाए तो जो Linux OS है वो कंप्यूटर की दुनिया में तो उसकी कंपैटिबिलिटी काफी अच्छी है, mobile phone में लिमिटेड हार्डवेयर के साथ आता है। कुछ एक दो कंपनीज हैं दुनिया में जो लिमिटेड फोन्स निकालती हैं यहाँ पे Linux बेस्ड OS के साथ, कुछ सिक्योरिटी पर्पस के लिए निकालती है, किसी और चीज के लिए निकालती है। लेकिन अगर कस्टम रोम वाले फ्लैशिंग पार्ट में भी अगर हम जाएं तो Android में जितना अच्छा सपोर्ट मिलता है ना कस्टम रोम का, तरह तरह की Android बेस्ड वाली कस्टम रोम से, Linux में वैसे ही कस्टम रोम्स का जो सपोर्ट है वो बहुत ही ज्यादा कम हो जाता है। आपको साइड लोड करनी पड़ती है और कंपैटिबिलिटी काफी बड़ा एक इशू है आज के समय में। तो अगर आप चाहते हो अगर आप Linux को यूज करना तो बहुत ही कम चांस है कि आपके phone के लिए यहाँ पे Linux based OS mobile phone के लिए अवेलेबल हो। और इसी के साथ ही Linux का जो फ्यूचर है वो यार इतना खास नहीं है। इतने सालों के बाद भी Linux वाले फोन्स काफी सारी कुछ कंपनीज ने निकाले, अलग अलग ऑपरेटिंग सिस्टम देखने को मिले, लेकिन काफी सारे डेड हो गए। और Android आज के समय में एक इररिप्लेसेबल चीज है। अभी मार्केट ऐसा हो गया कि यहाँ पे अभी के समय में तीन मेजर ऑपरेटिंग सिस्टम है mobile के अंदर। देखा तो सबसे बड़ा आज भी Android है। Android की सक्सेस का मेन रीजन ये कि ऐप्स का अच्छा सपोर्ट है, लेकिन डिवाइसेस बहुत सारे हैं। एक पाँच हज़ार रुपये से लेके आपको एक लाख डेढ़ लाख रुपए तक के फ़ोन्स देखने को मिल सकते हैं और हर रेंज में एक ना एक phone है, किसी ना किसी आदमी के लिए किसी ना किसी टाइप का phone है। और ये वैरायटी Android को काफ़ी ज़्यादा यूनिक बनाती है। जो लोग apple के साइड में, apple के इकोसिस्टम में, उन लोगों के लिए यहाँ पे iphone है, iphone के अंदर ios चलता है। और जो लोग पहले से iphone यूज़ करते हुए आ रहे हैं वो लोग यहाँ पे iOS को यहाँ पे यूज़ करते रहेंगे। और तीसरा अगर आप लोग को नहीं पता वो है यहाँ पे kaios। kaios देखा तो smartphone में अपनी जगह नहीं बना पाया, लेकिन kaios ने फीचर phone वाले मार्केट में अपनी जगह बनाई। काफी सारे mobile phone, फीचर phone जो आज के समय में मार्केट में मिलते हैं, मेजोरिटी kaios पे चलते हैं, इंक्लूडिंग जियो phone. जो ओरिजिनल जियो phone है वो भी kaios के ऊपर चलता है, उसके लिए भी धीरे धीरे कुछ ऐप्स वगैरह डेवलप हुई है। और इन सब के बाद smartphone मार्केट में तो जगह बची नहीं है, इवन mobile phone वाले मार्केट में भी जगह बची नहीं है। हालांकि एक जो स्पेस जो अभी भी खाली, वो खाली है एक्स्ट्रा सिक्योरिटी और एक्स्ट्रा प्राइवेसी का। जिन लोगों को एक्स्ट्रा सिक्योरिटी एक्स्ट्रा प्राइवेसी चाहिए वो लोग यहाँ पे Linux बेस्ड OS को यहाँ पे यूज करते हैं, ताकि उन्हें एक एडिशनल लेयर मिले सिक्योरिटी की और उनके phone की डेटा कोई भी इंफॉर्मेशन वो कर रहे हैं तो टोटली वो उनके phone तक ही लिमिटेड रहे, वो बाहर किसी और के साथ शेयर ना हो। ये एक छोटा सा नीश बना हुआ है जिनमें से दुनिया के जो कुछ ऐसे लोग हैं वो यहाँ पे कुछ ऐसी Linux वाले फोन्स का यूज करते हैं। लेकिन क्या ये आम जनता के लिए है या नहीं, यार ये एक देखने वाली बात है, क्योंकि आम जनता को कंफर्ट ज्यादा पसंद होता है और कंफर्टेबल चीजें Linux में बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलती। तो दोस्तों ये कुछ चीजें होती है Linux बेस्ड smartphone और Android बेस्ड smartphone के बारे में। काफी सारे तरह तरह के Linux के OSs आते हैं, काफी सारे फ्लेवर्स आते हैं, डिस्ट्रीब्यूशंस आते हैं, लेकिन उनमें से कितने यहाँ पे पॉपुलर है और Android ने जो अपनी पोजीशन बना रखी है इतने सालों में, उसे अब हिला पाना थोड़ा सा मुश्किल है। तो लग रहा है कि फ्यूचर में शायद Android ही आगे जाएगा, लेकिन फिर भी अगर एक दो Linux बेस्ड OS वाले फोन्स अगर मार्केट में आए तो वो भी काफ़ी, यार ये चीज़ भी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त रहेगी। आप लोग इस बारे में क्या ओपिनियन बात नीचे कमेंट में बताना ना भूलो। वीडियो पसंद आया लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन में। Good bye.